सब्सक्राइब कीजिए techno Vikrant Channel को और बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए लेटेस्ट अपडेट वीडियो देखने के लिए।
सो फाइनली OnePlus वालों ने यहाँ पर काफी सारे डिवाइसेस के अंदर सोटा वर्जन रोलिंग आउट करना स्टार्ट कर दिया है और इस अपडेट को मैंने अपने डिवाइस के ऊपर अपडेट करके इसका जो टेस्टिंग है पूरी तरह से कंप्लीट कर लिया है। और यहाँ पर हम देखेंगे कि कौन-कौन से डिवाइसेस को सोटा वर्जन देखने को मिलता है, एस ओ टी ए वाला कौन-कौन से फीचर्स देखने को मिलता है, कौन से बग्स फिक्स हुए हैं, साथ ही इसका बैटरी परफॉर्मेंस किस टाइप से देखने को मिलता है, इसका गेम परफॉर्मेंस किस टाइप से देखने को मिलता है। तो यहाँ पर मैं वन बाय वन सारे कुछ बताने वाला हूँ, तो इसके लिए वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पर फीचर्स बग्स वगैरह के बारे में बात करने से पहले यहाँ पर आप इसके वर्जन वगैरह चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको U double zero one P zero one bracket में B R A one E X zero one करके न्यू अपडेट देखने को मिलता है। और इस अपडेट का जो साइज है वो लगभग यहाँ पर 80 एम बी से 100 एम बी के बीच में देखने को मिल रहा है। और यहाँ पर आपको OxygenOS 14 बेस्ड ऑन एंड्रॉयड 14 के अपडेट के साथ ऑफिशियल वर्जन देखने को मिल जाता है। बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके एंड्रॉयड सिक्योरिटी पेज की, तो यहाँ पर आपको एंड्रॉयड 14 के अपडेट के साथ फिफ्थ जुलाई 2024 का latest enhance Android system security देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके सिस्टम परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर दोस्तों इसका जो सिस्टम परफॉर्मेंस है उसको यहाँ पर और भी इम्प्रूव और ऑप्टिमाइज किया है, जिससे कि जो सिस्टम के अंदर जो भी छोटे मोटे नॉन इशू थे, बग्स वगैरह देखने को मिलता था, उसको यहाँ पर फिक्स करके पूरे के पूरे सिस्टम परफॉर्मेंस और ओवरऑल सिस्टम यूआई को ऑप्टिमाइज एंड इम्प्रूव किया है, जिससे कि आपको और भी बेटर एक्सपीरियंस के साथ, बेटर यूआई के साथ बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो डायनामिक कंप्यूटिंग इंजन है उसको और भी इम्प्रूव और ऑप्टिमाइज किया है, जिससे कि जो better battery life, apps opening closing, animation, stability, speed वगैरह आपको और भी बेटर एक्सपीरियंस के साथ, बेटर स्मूथनेस के साथ स्टेबल परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले फीचर्स की, तो वो आपको मिलता है दोस्तों कैलकुलेटर ऐप्स के अंदर। अगर दोस्तों आप कैलकुलेटर ऐप्स को फ्लोटिंग विंडो के रूप में यूज करते हैं तो आपको यहाँ पर एक न्यू फीचर्स देखने को मिल जाता है। आपको कैलकुलेटर ऐप के ऊपर में थ्री डॉट देखने को मिल रहा है, उसको क्लिक करके सेटिंग ऑप्शन में जाएंगे तो यहाँ पर आपको फ्लोटिंग विंडो ट्रांसपेरेंसी करके न्यू फीचर्स देखने को मिलता है, जिसे आप ऑन करेंगे तो आप फ्लोटिंग विंडो में कैलकुलेटर ऐप यूज कर रहे हैं उसको आप ट्रांसपेरेंट कर सकते हैं।
इस फीचर्स को ऑन करने के बाद यहाँ पर आपको एक छोटा सा आइकन देखने को मिलता है, जिसमें आपको ट्रांसपेरेंट का लेवल कितना रखना है, कितना आपको ट्रांसपेरेंसी चाहिए, वो आप यहाँ पर मैनेज कर सकते हैं, जिससे कि जो आपका कैलकुलेटर ऐप्स है वो यहाँ पर फ्लोटिंग विंडो में ट्रांसपेरेंट देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर, नीचे की साइड एडिशनल सेटिंग के अंदर स्क्रीनशॉट में जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक न्यू ऑप्शन देखने को मिलता है, स्क्रीनशॉट प्रीव्यू फ्लोटिंग विंडो। ये ऑप्शन दोस्तों क्यों यहाँ पर ऐड किया है वो समझ में नहीं आ रहा है, क्योंकि अगर आप स्क्रीनशॉट लेते हैं तो आपको ऑलरेडी छोटा सा फ्लोटिंग विंडो के रूप में थोड़ा सा प्रीव्यू होता था, तो वही फीचर्स यहाँ पर ऐड कर दिया है। इस ऑप्शन को अगर आप ऑन करते हैं तभी आपको स्क्रीनशॉट लेने के टाइम पर छोटा सा फ्लोटिंग विंडो के रूप में प्रीव्यू दिखेगा। और अगर आप इस फीचर्स या ऑप्शन को ऑफ कर देते हैं, उसके बाद अगर आप स्क्रीनशॉट लेते हैं तो आपको यहाँ पर प्रीव्यू शो नहीं होगा। तो यहाँ पर आपको स्क्रीनशॉट प्रीव्यू का न्यू ऑप्शन ऐड कर दिया है। एंड गाइस बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके बैटरी परफॉर्मेंस की, तो उसके लिए हम चलते हैं सेटिंग के अंदर, नीचे की साइड बैटरी के अंदर। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों इसका जो बैटरी परफॉर्मेंस है, बैटरी बैकअप है, वो यहाँ पर थोड़ा बुरा परफॉर्मेंस के साथ देखने को मिल रहा है। यहाँ पर दोस्तों कुछ कुछ सिचुएशन में काफी ज्यादा बैटरी ड्रेनिंग का प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है। अगर आप गेम खेलते हैं, थोड़ा हेवी टास्क करते हैं, तो यहाँ पर आपको जो बैटरी परफॉर्मेंस है वो काफी बुरा देखने को मिल रहा है। यहाँ पर थोड़ा बैटरी ड्रेनिंग का प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है। अगर दोस्तों आप नॉर्मल कंडीशन में यूज करते हैं तो आपको यहाँ पर नॉर्मल परफॉर्मेंस के साथ बैटरी बैकअप देखने को मिलता है, लेकिन अगर आप थोड़ा हेवी टास्क करते हैं, गेम वगैरह खेलते हैं, तो आपको थोड़ा बैटरी ड्रेनिंग का प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है। साथ ही चार्जिंग स्पीड की बात करें तो यहाँ पर जो चार्जिंग स्पीड है वो काफी अच्छा देखने को मिल रहा है। यहाँ पर चार्जिंग स्पीड में कोई भी प्रॉब्लम फेस नहीं करना पड़ रहा है। बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके गेम परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर इसका जो गेम परफॉर्मेंस है वो काफी अच्छा देखने को मिल रहा है। पहले दोस्तों कुछ कुछ सिचुएशन में जीटर इशू, बीच बीच में फ्रेम ड्रॉप इशू वगैरह देखने को मिलता था, उसको यहाँ पर फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अभी आप गेम प्ले करते हैं, गेम खेलते हैं तो आपको प्रॉपर और स्टेबल गेम प्ले देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों अगर आप गेम खेलते हैं तो आपको यहाँ पर बैटरी ड्रेनिंग का प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है। बाकी जो ओवरऑल गेम का परफॉर्मेंस है वो काफी स्मूथ और स्टेबल देखने को मिल जाता है।
बात की जाए OnePlus के सिस्टम एप्लीकेशन अपडेट की, तो उसके लिए दोस्तों मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अपने Telegram Channel का लिंक जो है ऐड कर दिया है, आप वहां पर जाकर अपने सिस्टम एप्लीकेशन को अपडेट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको OxygenOS 13, OxygenOS 14 and OxygenOS 15 का काफी सारे सिस्टम एप्लीकेशन अपडेट देखने को मिल जाएंगे। लेकिन दोस्तों अगर आप OxygenOS 15 का सिस्टम एप्लीकेशन अपडेट करेंगे तो केयरफुली इंस्टॉल कीजिएगा, हो सकता है आपको ऐप्स क्रैशिंग इशू वगैरह देखने को मिल जाए, तो आप अपने रिस्क में केयरफुली इंस्टॉल कीजिएगा। तो ये रहा सोटा वर्जन का फुल रिव्यू। दोस्तों ये अपडेट आपको मिला है कि नहीं मिला है, और अगर मिला है तो कौन से न्यू फीचर्स और बग्स देखने को मिले, आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।